त्रिफला के रेचक और पोषक गुण, आइए जानते हैं इसके बारे में। क्या आपको पता है कि त्रिफला में रेचक और पोषक दो तरह के गुण हैं और दोनों के लिए त्रिफला की सेवन विधि अलग है? आइए जानते हैं इसके बारे में। त्रिफला चूर्ण एक ऐसी आयुर्वेदिक औषधि है जिसका इस्तेमाल घर घर में किया जाता है। त्रिफला तीन फलों आंवला, बहेड़ा और हरड़ को मिलाकर तैयार किया जाता है। त्रिफला में दो तरह के गुण होते हैं, पहला रेचक और दूसरा पोषक। दोनों गुण को पाने के लिए इसका सेवन अलग अलग तरीके से किया जाता है। यदि त्रिफला का सेवन रात को सोने से पहले गुनगुने दूध के साथ किया जाए तो यह रेचक का काम करता है, यानी यह सुबह शौच करने में दिक्कत होने पर आपकी आंतों को खाली करने में मदद करता है। रेचक गुण का लाभ उठाने के लिए आपको रात को सोने से पहले एक चम्मच त्रिफला गुनगुने दूध या फिर गुनगुने पानी के साथ भी लेने से फायदा होगा। वहीं अगर आपका उद्देश्य त्रिफला से गुण प्राप्त वहीं आपका उद्देश्य त्रिफला से पोषक प्राप्त करना है तो आपको इसका सेवन सुबह खाली पेट करना चाहिए। आप एक चम्मच त्रिफला एक गिलास गुनगुने पानी में घोलकर पी सकते हैं। त्रिफला विटामिन सी, कई active compound, antioxidant, anti inflammatory, anti fungal, antipoglycemic गुणों के साथ अनेक खूबियों से भरा है, इसलिए इसके कई स्वास्थ्य लाभ मिलते हैं। पेट की समस्याओं के साथ साथ त्रिफला से होने वाले अन्य स्वास्थ्य लाभों की बात करें तो यह मेटाबॉलिज्म को बूस्ट कर वजन घटाने में मदद करता है। इसका सेवन से टाइप टू डायबिटीज, मानसिक तनाव, कमजोर इम्यूनिटी, हृदय रोग, एजिंग इफेक्ट्स, झड़ते बाल, कमजोर दृष्टि, दांतों की कमजोरी जैसी अनेक स्वास्थ्य समस्याओं से राहत मिलती है।